Next it is regarding the MSMEs, that is micro small and medium enterprises. तो यहाँ पर जो गाइडलाइंस है regarding the definition of MSME वो फिलहाल में चेंज हो गई है। तो जो रिवाइज्ड क्लासिफिकेशन एमएसएमई की मैन्युफैक्चरिंग के लिए, सर्विस सेक्टर के लिए, for the micro small medium enterprises, तो इस हिसाब से जहां पर जो इन्वेस्टमेंट है वो एक लाख से कम है, सॉरी एक करोड़ से कम है, एंड जो टर्नओवर है वो पांच करोड़ से कम है। तो जहां पर जो इन्वेस्टमेंट है इसको हम आई लिख सकते हैं इन्वेस्टमेंट को, एंड टर्नओवर को टी डिनोट कर देंगे। तो जहां पर एक करोड़ से कम है, अप टू वन करोड़ इन्वेस्टमेंट है, एंड जो टर्नओवर है वो पांच करोड़ तक है, तो वो क्या रहेगा आपका माइक्रो एंटरप्राइज होगी, सर्विस सेक्टर के लिए भी एंड मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के लिए भी। एंड स्मॉल सेक्टर के लिए जो इन्वेस्टमेंट है जहां पर एक करोड़ से ज्यादा है लेकिन दस करोड़ से कम है, less than ten crore, and further जो टर्नओवर है that is lesser than fifty crore, यानी कि टेन टाइम्स कर देना है, यानी कि जितना माइक्रो था, माइक्रो में था उससे टेन टाइम्स कर देना है, that is one into ten is equal to ten crore, five into ten is equal to fifty crore. तो जहां पर जो इन्वेस्टमेंट है वो दस करोड़ से कम है एंड टर्नओवर जो है वो पचास करोड़ से कम है, वो स्मॉल एंटरप्राइजेज है। एंड मीडियम एंटरप्राइजेज में कैलकुलेट करने के लिए डबल कर देना है, ठीक है। सो मीडियम एंटरप्राइजेज वो एंटरप्राइजेज जहां पर जो इन्वेस्टमेंट है वो ट्वेंटी करोड़ से कम है एंड जो टर्नओवर है वो हंड्रेड करोड़ से कम है, वो मीडियम एंटरप्राइजेज रहेंगी। तो जो भी लोन दिए जा रहे हैं माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेज को, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग से सेक्टर से हैं चाहे वो सर्विस सेक्टर से हैं, दोनों को ही प्रायोरिटी सेक्टर के अंडर क्लासीफाई किया जाता है, यानी कि दोनों तरह के जो लोन्स हैं उनको प्रायोरिटी सेक्टर के अंडर ही क्लासीफाई किया जाता है। रिगार्डिंग दी मैन्युफैक्चरिंग एंटरप्राइजेज, तो जो माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेज है, तो यहाँ पर हमने देखा डिफरेंट जो डेफिनेशन, जो नई डेफिनेशन है इसके हिसाब से सेम ही डेफिनेशन है। लाइकवाइज कि जहाँ पर आपका इन्वेस्टमेंट टर्नओवर वाइज यहाँ पर क्लासिफिकेशन दी गई है, जो नई डेफिनेशन है एमएसएमई की। सो वो माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेज जो एंगेज हैं मैन्युफैक्चर करने में या फिर गुड्स को गुड्स की प्रोडक्शन में एंगेज हैं किसी भी इंडस्ट्री की, जिनको स्पेसिफाई किया गया है first schedule to the industries development and regulation act में, ठीक है, या फिर अगर नोटिफाई किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा टाइम टू टाइम, तो वो सभी क्या है, मैन्युफैक्चर एंटरप्राइजेज है। इसी तरह से सभी तरह के लोन जो एमएसएमई को प्रोवाइड की जा रहे हैं, जो सर्विसेज को प्रोवाइड करने में या उनको रेंडर करने में एंगेज हैं, जिनको डिफाइन किया गया है इन्वेस्टमेंट एंड टर्नओवर के तरह से एमएसएमईडी एक्ट में, वो प्रायोरिटी सेक्टर के अंडर क्वालिफाई करेंगे। एंड यहाँ पर किसी भी तरह का क्रेडिट कैप नहीं है। ये नहीं है कि अगर 20 करोड़ का लोन है तो वो प्रायोरिटी सेक्टर में नहीं काउंट होगा, कोई भी यहाँ पर कैपिंग नहीं है।